दोस्तों आज मैं आप लोगों को समंदर में रहने वाले सबसे बड़े जीवों के बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों ये इतने खतरनाक होते हैं कि बड़े से बड़े जहाज को भी आसानी से समुंदर में डुबो सकते हैं और लोग इन्हें समुद्री राक्षस के नाम से पुकारते हैं। दोस्तों ये इतने विशाल और खतरनाक हैं जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। तो आइए जानते हैं समुद्र में राज करने वाले इन जीवों के बारे में। लेवियाथन। दोस्तों ये सबसे बड़ा समुद्री जानवर है और जिसके बारे में कहा जाता है कि ये 40 फीट तक लंबा हो सकता है, जिसे आप लोगों ने मूवी और कहानियों में देखा और सुना होगा। दोस्तों कुछ लोग का मानना है कि ये शैतान का एक रूप है और कुछ लोगों का मानना है कि ये समुद्र में रहने वाला एक विशाल जानवर है। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि इसमें प्राकृतिक शक्तियां होती है और जो लोग इस पर विश्वास नहीं करते उनका मानना है कि ये सिर्फ समुद्री डाकुओं को डराने के लिए लोगों द्वारा बनाई गई कहानी है। The gigantic octopus. दोस्तों ये समुद्री दानव जहाजों को पानी में डुबो देने के लिए जाना जाता है और जिसकी साइज 20 फीट तक हो सकती है। दोस्तों इसके बारे में हमने कई कहानियां सुनी, लेकिन अभी तक इसके होने का कोई भी सबूत नहीं मिल पाया। फिर भी लोगों का मानना है कि ये कई सालों पहले हमारे धरती पर मौजूद था, लेकिन अब ये लुप्त हो चुके हैं क्योंकि इसके बड़े बड़े जीवाश्म लोगों को समुद्र के किनारे मिला है, जो इसका हमारे पृथ्वी पर होने का सबूत है। दोस्तों फिर आता है the bloop. इस मॉन्स्टर के बारे में दो थ्योरीज है और फर्स्ट के अनुसार ये एक बड़ा रहस्यमय समुद्री दानव है। सेकंड थ्योरी के अनुसार ये सिर्फ एक आवाज है जो अटलांटिक में बर्फ के टूटने से पैदा होती है। दोस्तों नेशनल ओकेंटिक एडमिनिस्ट्रेशन का मानना है कि ये मॉन्स्टर रियल में मौजूद है और ये एक बड़ा सा जानवर है जो समंदर के बीच में रहता है, क्योंकि अभी तक समंदर के कई हिस्सों को खोजा नहीं जा सका, जिससे इस जानवर के होने का चांस बनते हैं। jormungandr. दोस्तों अगर पौराणिक कथाओं की माने तो समुद्र में कई बार एक बड़े जानवर को दिखा गया। ऐसा मानना है कि जब ये जानवर अपने आप को खाता है तो इसका ताकत पहले से ज्यादा बढ़ जाता है। इसमें कोई प्राकृतिक शक्तियां नहीं होती, लेकिन इसके खून में खतरनाक जहर होता है। दोस्तों कुछ लोगों ने इसे लोगों द्वारा बनाई गई अफवाह मानते हैं, वहीं कुछ लोगों ने इसे देखने का दावा भी करते हैं। डूबे हुए जहाजों से बचने वाले लोगों का कहना है कि उन पर इसी जानवर ने हमला किया। dakosaurus. दोस्तों ये डायनासोर के समय से सबसे खतरनाक समुद्री शिकारियों में से एक था। इसे सबसे पहले जर्मनी में खोजा गया, जो दिखने में मगरमच्छ और मछली जैसा लगता था। दोस्तों पिछले कुछ सालों में वैज्ञानिकों को इसके जीवाश्म दुनिया भर में मिले, जिनमें अर्जेंटीना, रसिया और इंग्लैंड शामिल है। दोस्तों ये काफी बड़ा होता है, जो अपने दांतों की अलग बनावट के कारण इसे और भी खतरनाक शिकारी बनाता है। तो दोस्तों आप इन जानवरों के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और दोस्तों ऐसे ही वीडियोस को आगे भी देखते रहने के लिए हमारे चैनल indian fact club को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।